हेलो दोस्तों, नमस्कार। smkc चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। तो दोस्तों इस वीडियो में हम लोग कवर करने बहुत सारे इंपॉर्टेंट खबरें, आपके कुछ डाउट है वो भी मैं यहाँ पे कवर करने की कोशिश करूंगा। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं सबसे पहले वीबीएल के साथ। वरुण बेवरेजेस एकदम धमाकेदार रिटर्न्स देने वाली कंपनी, तीन बार ऑलरेडी कंपनी बोनस दे चुकी है। उसके बाद की अगर हम लोग बात करें, आज के दिन कंपनी के नंबर थे, ड्यूरिंग द मार्केट ही नंबर आए एंड नंबर के बाद का रिएक्शन आप यहाँ पे इजीली देख सकते हो। ठीक है, मतलब शॉर्ट टर्म वालों को भी थोड़े बहुत नंबर पसंद आए होंगे, इसी चीज़ के चलते तेज़ी देखने को यहाँ पे मिली है। ठीक है, ओवरऑल लॉन्ग टर्म की बात करें तो कंपनी तो हर किसी को पता ही है, फैंटेस्टिक कंपनी है, पेप्सिको का बॉटलर है, बाकी चीज़ें तो हम लोगों को ऑलरेडी पता है। सो कंपनी के नंबर की भी अगर हम लोग बात करें तो आप चेक कर सकते हो जो सेल्स थे पाँच हज़ार छः सौ के आसपास सेल्स देखने को मिले, जो कि इसके पहले तीन हज़ार आठ सौ के आसपास हुआ करता था। ऑब्वियसली रुपीज़ इन करोड़ की बात हो रही है। एंड ऑपरेटिंग प्रॉफिट भी अगर हम लोग बात करें तो पिछले टाइम का जितना था ऑलमोस्ट हम लोग को डबल भी देखने को यहाँ पे मिल रहा है। मार्जिन की भी बात करें तो बहुत ही शानदार इंप्रूवमेंट मार्जिन में भी देखने को मिल रहा है एंड कंपनी का नेट प्रॉफिट भी हम लोग को रॉकेट की तरह बढ़ते हुए देखने को यहाँ पे मिल चुका है। ये तो क्वार्टरली बात हो गई, ईयरली भी बात करें अगर हम लोग यहाँ पे सो आठ सौ का प्रॉफिट आप यहाँ पे देख सकते हो, हज़ार को क्रॉस करते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है। सो डेफिनेटली जैसे हम लोगों ने यहाँ पे एक्सपेक्ट किया था कि कंपनी के ये जो जून क्वार्टर के नंबर होते हैं, जून क्वार्टर मतलब कौन सा, यही अप्रैल, मई एंड जून, ये तीन महीने का जो डेट परफॉर्मेंस होता है इसमें गर्मी बहुत होती है, आप लोगों को पता ही है, बहुत ही ज़्यादा टेम्परेचर हाई रहता है एंड यही सबसे ज़्यादा उनका बेस्ट क्वार्टर होता है अर्निंग के हिसाब से। आप इनका इतिहास उठाकर देख लोगे तो आप देखोगे कि जून क्वार्टर के नंबर सबसे टॉप लेवल पे देखने को मिल जाएंगे। यस, उसके बाद क्या आता है, जुलाई, अगस्त, सितंबर, ये मानसून वाला सीज़न, पूरी तरह बारिश बारिश बारिश, ठीक है, टेम्परेचर भी एकदम कूल डाउन यहाँ पे, चिल्ड यहाँ पे हो जाता है। तो इसके चलते ऑटोमेटिकली जो इसके बाद के नंबर आएंगे ना दोस्तों, तो वो यहाँ पे जितने भी नंबर आते हैं ना, अभी कि-, कितना है ऑपरेटिंग प्रॉफिट पंद्रह सौ का है ना, इसके आधा ही पकड़ लो, सात सौ साढ़े सात सौ के आसपास आएंगे अगर आप इसका थोड़ा सा इतिहास देख लोगे। ठीक है, जून के बाद ये देखिए सितंबर देखिए, पिछले जून में देखिए कितना था फोर नाइन फाइव फाइव, सितंबर में देखिए थ्री वन सेवन सेवन कम हो गया। ऑपरेटिंग प्रॉफिट भी देखिए बारह सौ का कितना हो गया, छः सौ के आसपास हो गया। एंड नेट प्रॉफिट भी देखिए आठ सौ का कितना हो गया, थ्री नाइन्टी फाइव करके। ठीक है, तो ये पहले से आप लोगों को बता देना चाहूँगा कि इस प्रकार की चीज़ें हम लोग को देखने को आप मिल जाएगी। ये वाला जो क्वार्टर होता है इनके लिए, ये सबसे बेस्ट क्वार्टर यहाँ पे माना जाता है एंड उसी हिसाब से कंपनी ने परफॉर्मेंस यहाँ पे दिया है। तो कंपनी तो एकदम फैंटेस्टिक है, जो कि हम हर किसी को यहाँ पे पता ही है। डिविडेंड की बात करें तो यस, कंपनी ने डिविडेंड दिया है, ज़्यादा नहीं, कुछ तो सवा रुपये के आसपास का यहाँ पे डिविडेंड दिया है। ठीक है, डिविडेंड किसको चाहिए जब कंपनी के रिटर्न्स इतने शानदार यहाँ पे होते, ग्यारह सौ परसेंट के यहाँ पे रिटर्न, कैपिटल गेन ने तो मतलब लिटरली धूम मचा के यहाँ पे रखी हुई है एंड लाख करोड़ का मार्केट कैप इस कंपनी का यहाँ पे बन चुका है। तो बहुत ही कमाल की कंपनी है, शानदार रिटर्न्स यहाँ पे बन चुके हैं। चलिए आ जाते हैं नेक्स्ट इंपॉर्टेंट खबर की ओर, जो कि है अदानी ग्रुप से रिलेटेड। सबसे पहले अगर हम लोग बात करेंगे तो अंबुजा सीमेंट से रिलेटेड खबर तो आप लोगों को पता ही होगी कि यस, अंबुजा सीमेंट ने यहाँ पे एक्वायर किया है जो एक कंपनी है संघी इंडस्ट्रीज़ करके, जो कि सीमेंट सेक्टर की हम लोग को देखने को मिल जाती है। पाँच हज़ार के आसपास करोड़ का ऑब्वियसली एंटरप्राइज वैल्यू देखने को मिल रहा है और छप्पन परसेंट के आसपास का स्टेक उन्होंने एक्वायर किया है। इसका अर्थ बहुत साफ है कि आने वाले समय में इनको ओपन ऑफर भी छब्बीस परसेंट का जो रहेगा वो भी हम लोग को खुलते हुए देखने को मिल जाएगा। इसी न्यूज़ के चलते जो कंपनी है संघी इंडस्ट्रीज़, उनमें हम लोग को सर्किट लगते हुए देखने को यहाँ पे मिल चुका है। तो ये खबरें वाली चीज़ें हैं दोस्तों। अगेन कहना चाहूँगा, ट्रेडिंग एक्टिविटी, इन्वेस्टिंग एक्टिविटी अलग अलग चीज़ होती है। ये ट्रेडिंग एक्टिविटी है, ठीक है, इन्वेस्टमेंट के लिए मेरे साइड से तो मैं ऑलरेडी आप लोगों को बोल चुका हूँ कि अदानी ग्रुप में लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्टमेंट करना बहुत ज़्यादा रिस्की यहाँ पे रहने वाला है। अदानी एंटरप्राइज की बात करें, आज के दिन हम लोग को इनके नंबर्स भी देखने को यहाँ पे मिले हैं। नंबर्स की बात करें, कंपनी का जो नेट प्रॉफिट है अच्छा खासा जंप जरूर किया है, बट येस कंपनी का जो रेवेन्यू है वो 38% तक गिर चुका है, जो कि अदानी ग्रुप ने ही इन्फॉर्म कर दिया था कि इन्होंने खुद के ही आने वाले जो टारगेट थे रेवेन्यू के भी हिसाब से वो 50% तक कट यहाँ पे करके रखे हुए थे, ठीक है, क्योंकि हर किसी को पता है उन्होंने कैपेक्स से रिलेटेड प्लान भी ड्रॉप किए थे। तो ये तो चीज़ें हम लोग को देखने को मिलने वाली थी। तो कंपनी का परफॉर्मेंस कैसे भी रहे आप सभी लोगों को पता ही है। अदानी ग्रुप से रिलेटेड सबसे कीमती डेट कौन से रहने वाले, फोर्टीन अगस्त, यही अभी आ गया फोर्टीन अगस्त, ज़्यादा दूर भी नहीं है। सो तभी हम लोगों को सुप्रीम कोर्ट की सुनवाई होते हुए देखने को मिलेगी, सेबी अपना इन्वेस्टिगेशन वाला रिपोर्ट पेश करने वाला है। तो उसके बाद हम लोग यहाँ पे आगे क्या हो सकता है उन चीज़ों को यहाँ पे ज़रूर कंसिडर करेंगे। मतलब ये पॉइंट आप लोगों को पता होना चाहिए, इसके पहले अगर आप ब्लाइंडली जाके निवेश करोगे तो दिक्कतें यहाँ पे हो सकती है। वैसे तो मैं इसके ऊपर एक वीडियो बनाऊंगा कि मतलब फोर्टीन अगस्त के पहले ही बना दूंगा कि क्या हो सकता है करके, ठीक है। एंड इसके बाद शेयर के प्राइस में क्या रिएक्शन हो सकता है, एक पॉसिबिलिटी वाला वीडियो होगा। सही गए तो ठीक है, गलत गए तो भी ठीक है, क्या ही फर्क पड़ता है, हम थोड़ी ना ट्रेडर्स है। सिर्फ आपको एक बताने के लिए कि कैसे मार्केट में चीज़ें वर्क यहाँ पे करती है। एनीवेज देन हम लोग बात करेंगे दोस्तों तो government of India, yes parliament की अगर बात करें, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की बात करें आज के दिन की, तो जो पिछला वाला वीडियो आप लोगों ने देखा होगा तो वो जो खबर थी इंपोर्ट के ऊपर रेस्ट्रिक्शन लगा दिया, लैपटॉप की बात करें, कंप्यूटर की बात करें, सर्वर्स की बात करें, टैब्स की बात करें, इसके चलते एक बहुत बड़ी खबर ओवरलुक हो गई। कौन सी बड़ी खबर? तो दोस्तों डेटा प्रोटेक्शन बिल। यस दोस्तों, डेटा प्रोटेक्शन की बिल की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो लोकसभा में ये बिल पास हो चुका है। सो डेफिनेटली अब ये लोकसभा में पास हो चुका है, बाकी चीज़ें फॉर्मेलिटी है तो राज्यसभा में भी हम लोग को ये पास होते हुए देखने को मिल जाएगा। सो यहाँ पे सरकार ने यही कहा है कि बिजनेसेस मतलब जो भी कंपनियाँ मतलब बिजनेस यहाँ पे करती हैं, ठीक है, उनके पास डेटा होता है, तो उन्होंने प्रॉपरली विचार करके डिसीजन लेने चाहिए कि डेटा को कैसे हैंडल करना है। केयरलेसनेस से अगर यहाँ पे कोई पाया जाएगा इस चीज़ के चलते तो उनके ऊपर अभी अच्छी तरीके से हम लोग को एक्शन भी होते हुए देखने को यहाँ पे मिल सकता है। So definitely data protection bill अगर यहाँ पे आने ही वाला है, फॉर्मेलिटीज थोड़ी सी बाकी है। तो इसके चलते Affle India के ऊपर आप लोगों ने फोकस यहाँ पे रखना है। इसके चलते कंपनियां कोई बर्बाद नहीं होगी, बट येस एक मोमेंटम रुक जाएगा, क्योंकि रेस्ट्रिक्शन आप लोगों के ऊपर डाले जाएंगे कि ये नहीं करना है, वो नहीं करना है, इतना ही डेटा ऐसे ऐसे इस्तेमाल करना है, बहुत सारे अलग अलग चीज़ें होते हैं। हाँ, वो एक्सटर्नल इशू होगा, किसी एक इंडिविजुअल कंपनी के लिए नहीं, बट येस ये एक पॉइंट आप लोगों को पता होना चाहिए। ऐसा नहीं होना चाहिए कि मेरे पास Affle India और मैं सो रहा हूँ, मुझे पता ही नहीं कि क्या हो रहा है करके। तो ये जो एटीट्यूड है वो आपको शेयर मार्केट में आगे बढ़ने नहीं देगा। देन अगर हम लोग बात करेंगे IRCTC, अभी IRCTC यहाँ पे क्यों भागा साढ़े तीन परसेंट, तो इसके पीछे का शायद से एक मेजर अगर कोई रीज़न होगा दोस्तों तो ये data protection bill ही है। हाँ, ये चीज़ शायद से आपको किसी आर्टिकल में देखने को नहीं मिलेगी, क्योंकि इसके पहले वो सीक्वेंस जो था वो आप लोगों को पता होना चाहिए कि मतलब IRCTC ने पहले बोला था कि उनके पास तो कितने करोड़ों लोगों का डेटा है, एंड उन्होंने कहा था कि यस हम डेटा को क्या करेंगे, सेल करेंगे। और इसके चलते एस्टिमेशन लगाया गया था कि अगर इनिशियल स्टेज पे भी अगर वो चीज़ों को सेल करेंगे ना, छोटा मोटा डेटा, तो हज़ार करोड़ तो ऐसे ही कमा लेंगे। हज़ार करोड़, ये सबसे कम अमाउंट बताई है मैंने, ठीक है, तो हज़ार करोड़ ही कमाएंगे। बट इसके बाद बहुत ज़्यादा क्रिटिसिज्म कंपनी को झेलना पड़ा, ठीक है। अभी क्रिटिसिज्म के चलते कोई अपने फैसले नहीं बदलता है, वो तो चलता रहेगा, इतना डेढ़ सौ करोड़ के आबादी वाला देश है। बट प्रॉब्लम क्या हुआ कि येस थोड़ा क्रिटिसिज्म फिर अच्छे तरीके से लगने लगा, मतलब कि सरकार को बोला गया बॉस आप data protection bill की बात करते हो कि वो बिल आया नहीं और खुद ही आपकी कंपनी मतलब IRCTC सरकार की कंपनी है और आप यहाँ पे डेटा बेचने के लिए निकल गए। तो ये वाला एक ऐसा पॉइंट था कि सरकार ने पहला हाँ बोला कि डेटा कि हम लोग इनका डेटा बेचेंगे, फिर सरकार ने वापस ना बोला। ना बोला मतलब ये नहीं था कि हम लोग बेचेंगे ही नहीं करके, उन्होंने कहा कि data protection bill आने के बाद हम यहाँ पे इसके बारे में विचार करेंगे। So definitely data protection bill अभी यहाँ पे आते हुए देखने को मिल रहा है, तो IRCTC यहाँ पे विचार करेगा कि डेटा को सेल करना है कि नहीं। अगर सेल करेंगे तो रेवेन्यू में एक और सेगमेंट ऐड होते हुए देखने को मिल जाएगा, जिसके चलते कंपनी शानदार रिटर्न अर्न कर सकती है। तो इसी खबर के चलते इनडायरेक्ट वे में हम लोग को स्टॉक में भी थोड़ा बहुत तेजी देखने को यहाँ पे मिली है। नेक्स्ट अगर हम लोग यहाँ पे बात करेंगे दोस्तों तो IRFC 14% की दमदार तेजी देखने को मिली। ऐसा ही होता है दोस्तों, जब स्टॉक भागता है ना तो फिर मतलब क्या आगे पीछे सर पाव कुछ नहीं होता है, वो फिर भागना स्टार्ट यहाँ पे कर देता है। तो यही चीज़ है, अगर आप रिटर्न्स देखोगे सडनली देखिए 82% के रिटर्न्स बन गए कि नहीं, समझ में नहीं आता, इतना फास्ट रिटर्न बनता है। तो सेम RVNL में जैसी चीज़ें थी वैसे इसमें भी देखने को यहाँ पे मिल रही है, ठीक है। ये कोई गारंटी नहीं होता कि RVNL जैसे ये भी भागे करके, बट हमेशा जो चीज़ मैंने आप लोगों को सिखाई, कौन सी चीज़, काबिलियत वाला स्टॉक ढूंढो, बाद में वो आज नहीं तो कल आप लोगों को रिटर्न बना के ही देगा। एंड लॉन्ग टर्म होल्ड करना आना चाहिए। अभी कितने सारे लोगों ने RVNL भी खरीदा था, IRFC भी खरीदा था, क्यों? क्योंकि ये छोटे कंपनी थे, छोटे मतलब बीस रुपये का स्टॉक था, बीस छब्बीस रुपये का, RVNL में भी बीस पंद्रह दस रुपये का स्टॉक था। बहुत सारे लोग रिटेल इन्वेस्टर इसीलिए खरीद लेते, खरीदना कोई पाप नहीं, बट सस्ता है ना, इसलिए रैंडमली खरीद लिया। फिर उसके बाद दो ढाई साल नहीं चले तो बेच दिया। आज वो लिटरली कैलकुलेटर के ऊपर कैलकुलेट करते होंगे, ठीक है, कि काश मैं होल्ड कर लेता तो कितना बनता करके, ठीक। तो ये चीज़ें होती है दोस्तों शेयर मार्केट में, हम सौ किताबें पढ़ लेते हैं कि पेशेंस इंपॉर्टेंट है, रोज़ मैं तो बोलते ही रहता हूँ, बट जब तक ये झटका खुद को नहीं लगता है ना तब तक कोई चीज़ें समझ में नहीं आती। कुछ लोगों ने कोविड ने कुछ लोगों को सिखा दिया कि पेशेंस कितना इंपॉर्टेंट होता है, कुछ ऐसे इंडिविजुअल स्टॉक्स लोगों को यहाँ पे सिखा देते हैं। बट मेक श्योर, मेक श्योर कि कंपनी फंडामेंटली स्ट्रांग होनी चाहिए, वरना ऐसे वैसे फालतू स्टॉक में जाओगे, दस साल भी वहाँ पे बैठे रहोगे, कुछ नहीं होने वाला है। तो होल्ड करना सही जगह पे वो भी इंपॉर्टेंट है, सही स्टॉक चुनना इंपॉर्टेंट है, गलत स्टॉक में जाओगे तो फिर क्या ही बात बनती है, ठीक है। सो अच्छा परफॉर्मेंस चल रहा है, देख लेंगे, तेज़ी बनती रहेगी, एंजॉय करेंगे, और क्या चाहिए। Zomato, Zomato की बात करेंगे दोस्तों, एक अच्छी खबर हमारे सामने यहाँ पे आ चुकी है। कौन सी अच्छी खबर की कंपनी के नंबर्स, नंबर्स देखेंगे तो ऑपरेटिंग प्रॉफिट ही क्या, ऑपरेटिंग लॉस में ही रहती कंपनी, तो अभी भी लॉस में ही देखने को मिल रहा है। बट कंपनी ने पहली बार दोस्तों यहाँ पे प्रॉफिट दिखाया है, दो करोड़ का प्रॉफिट। हाँ, इसके पहले कि अगर आप लोग परफॉर्मेंस को यहाँ पे देखोगे तो कुछ इतना खास नहीं, सब कुछ माइनस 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 में ही आप लोगों को देखने को मिलेगा। ये देखिए सब कुछ माइनस में ही है, तो पहली बार कंपनी ने दो करोड़ का प्रॉफिट दिखाया है, ठीक है। एंड इस प्रॉफिट की भी अगर मैं बात करूँ तो हम लोग यही कहेंगे कि अदर इनकम थोड़ा सा यहाँ पे बढ़ा है, इसी के चलते प्रॉफिट यहाँ पे हुआ है। बट चलिए कोई बात नहीं, एक टैगलाइन लिखने के लिए तो अच्छा ही रहेगा कि इतने समय के बाद, मतलब Zomato जब से स्टार्ट हुआ है तब से अभी तक उन्होंने प्रॉपरली नेट प्रॉफिट की शक्ल नहीं देखी थी, सो पहली बार देखने को मिल रहा है। सो क्या इसके चलते कंपनी ज़बरदस्त बन गई? डायरेक्टली ऐसा नहीं बोल सकते, कंसिस्टेंसी मैटर करता है कि आप कितना कंसिस्टेंटली अच्छा खेल रहे हो। एक बार सेंचुरी लगा दी तो क्या इंडिया के लिए खेलोगे? आप कंसिस्टेंटली खेल कर बताओ ना, तो फिर आपका विचार किया जाएगा। तो वैसा ही है। बट Zomato की अगर हम लोग बात करें तो कंपनी बुरी नहीं, मैं इसके पहले भी आपको बोल चुका हूँ कि अगर मान लीजिए किसी ने टॉप लेवल पे यहाँ पे खरीदा होगा और वो अटके होंगे, तो भी मैं इतना तो कह सकता हूँ कि चाहे तो वो थोड़ा रिस्क ले सकते हैं। रिस्क लेना मतलब क्या कि बैठे रह सकते हैं कि कुछ ना कुछ तो वापस ये कंपनी यहाँ पे कम बैक कर सकते हैं, बट टाइम भी लग सकता है। प्रॉब्लम क्या हुआ था पता है, उन्होंने वो ब्लिंकिट वाली डील की ना, इसके चलते बहुत ज़्यादा गड़बड़ हो गई, क्योंकि वो लॉस मेकिंग कंपनी इन्होंने यहाँ पे खरीद ली, उसका लॉस कर्जा सब कुछ ट्रांसफ़र हो गया, तो इसके चलते इनको बहुत ज़्यादा तकलीफ हो रही है। वरना अगर वो नहीं होता ना तो आज बहुत अच्छा खासा परफॉर्मेंस और भी देखने को मिल सकता था। एनीवेज, सो ये एक अच्छी खबर हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रही है। देख लेते हैं कंसिस्टेंसी कैसे वर्क करेगी। एंड कंपनी ने ये भी कहा है कि आने वाले समय में थ्री टू फाइव परसेंट भी वो अचीव करने का जो टारगेट लेकर चल रहे हैं उसी ट्रैक के ऊपर यहाँ पे चल रहे हैं। तो ठीक है, बातें तो हर कोई कर लेता है, परफॉर्मेंस होता है कि नहीं वो तो देखने वाली बात बनती है। देन हम लोग बात करेंगे Vedanta लिमिटेड। यस, Vedanta की बात करें, सिक्लिकल स्टॉक है, आज के दिन छः साढ़े छः परसेंट यहाँ पे गिरा है। ठीक है, कौन सा स्टॉक नहीं गिरता है, छः साढ़े छः परसेंट सात परसेंट, बट ये जो कंपनी है आप यहाँ पे देख सकते हो दोस्तों, खबर क्या है, कंपनी के promoter ने ही सोलह करोड़ रुपीज़ की बात नहीं हो रही है, नंबर ऑफ शेयर्स की बात हो रही है, सोलह करोड़ के शेयर्स उन्होंने यहाँ पे बेच दिए हैं। ठीक है, एंड किस चीज़ के लिए बेचे हैं, तो 500 मिलियन डॉलर रेस करने के लिए। तो अगर आप मेरे वीडियोस को प्रॉपरली देखते हो तो मैंने ऑलरेडी आप लोगों को कहा था कि Adani जैसे डेप्ट ट्रैप में फंसा हुआ है, उसके बाद Vedanta का ही नंबर है, बहुत भारी कर्जा लेकर चल रहे हैं, और ऊपर से promoter के शेयर्स भी आपको पता ही है, मैक्सिमम कंपनी पूरी 99% मतलब promoter लेवल पूरा गिरवी रखा हुआ है। सो ऐसे कंपनी में अगर आप वेल्थ क्रिएशन के लिए जाओगे तो फिर आपकी बैंड बच जाएगी। अगर आप ट्रेडर हो तो फिर विचार कर सकते हो, ट्रेडर मतलब क्या, स्टॉप लॉस लगाया, टारगेट लगाया, अच्छी हुआ तो ठीक है, स्टॉप लॉस हिट हुआ तो एग्जिट, दैट्स इट. सो ये चीज़ हम लोग को देखने को मिल रहा है। और ये सेकेंड टाइम promoter ने यहाँ पे माल बेचा है, इसके पहले जून में भी इन्होंने माल बेचा था, इसके बाद अभी वापस यहाँ पे माल बेच रहे हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे ये स्टॉक अगर आप देखोगे लॉन्ग टर्म में कुछ भी बनने वाला नहीं है, सिक्लिकल टाइप यहाँ पे चलते रहते हैं, top bottom top bottom top bottom ऐसे ही खेलता रहता है, ठीक है। तो ये पॉइंट आप लोगों को पता है यहाँ पे होना चाहिए। एंड अगेन कहना चाहूँगा कि यहाँ पे इनके ऊपर बहुत भारी कर्जा यहाँ पे फंसा हुआ है, तो किधर से ना किधर से तो इनको पैसा जुटाना पड़ेगा। एंड अगर कोई पैसा अगर नहीं देता होगा, देने के लिए रेडी हो जाएंगे बट ज़्यादा ब्याज लेंगे इनसे, क्योंकि डेप्ट टर्म में फंसा हुआ है। तो एक ही ऑप्शन बचता है, फिर क्या करो, अपने असेट सेल करो, माना मतलब अपने जो स्टेक है उनको बेच दो, वही एक ऑप्शन देखने को यहाँ पे मिल जाता है। एंड डिस्काउंट के ऊपर ये सारी चीज़ें ब्लॉक डील होते हुए देखने को मिली, इसी चीज़ के चलते स्टॉक साढ़े छः परसेंट से ज़्यादा हम लोग को टूटते हुए देखने को मिला है। सो जिन्होंने अभी लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट के हिसाब से यहाँ पे निवेश किया है वो तो ट्रैप होते हुए देखने को यहाँ पे मिल चुके हैं, ठीक है। सो ये एक बेसिक पॉइंट्स होते हैं दोस्तों जो कि हम लोग को पता है यहाँ पे होने चाहिए। सो आशा करता हूँ दोस्तों जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे सारे मैंने कवर कर लिए। वीडियो अच्छा लगे, कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें सीखने को मिली होगी तो चाहो तो आप इस वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर कर सकते हो। एंड डीमैट अकाउंट अगर आपने अभी तक ओपन नहीं किया है तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में पच्चीस वीडियो की लिस्ट आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगी। आपका नाम, कौन सा अकाउंट आपने लिंक के थ्रू ओपन किया है, प्रॉपरली कमेंट सेक्शन में मेंशन कर देना। तो हफ्ते भर के अंदर अंदर सारे lectures मेरे साइड से फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कर दिए जाएंगे ताकि आप शेयर बाजार को आसान भाषा से सीख सको। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video. तब तक के लिए बाय बाय।